हालो वाइज वेलकम बैक अगें तो दे चैनल तो आज आप देख रहे हो मैं आपको एक नहीं टेक्निक जो हो बताने जा रहा हूं जिससे कि आप अपने लैपटॉप में या अपने कंप्यूटर के अंदर पासफ़र्ट रिसेट कर सकते हो अगर आप वह पासफ़र्ट भूल जाओ तो पासफ़र्ट क्योंकर मैं भूल चुका हूं तो यहां पे आपका सिस्टम जो हो लॉग इन नहीं हो पाएगा ठीक है तो आप इसका मैं स्लूशन आपको बताऊंगा किस तरह से आप पासफ़र्ट रिकवर कर सकते हो विदाउट यूजिंग एनी सीडी यूएसपी और कोई भी बैक अप जो है आपके पास नहीं है उसक क्वश्गुकुकूभ और कॉप आप कंप्लीट करका कुछuw तक देखना विद्चर यूजिंग इस में कोई बी स्टेप स्क्रीप करने माना नहीं जैसे आप यह देख पारे स्क्रीन के ओपर अभी आपको यह सिस्टम को फोर्स्ट शुट डाउन करना पड़ेगा अभी आप देख सकते हैं जैसे यह बूटिंग प्रोसेस चुरू हुआ तो मैं इसको यहां से पावर यह बटन दबा के इसको बंद कर देता हूं एक बार हो प्रेस्ट करते हैं तो इसमें प्रिपेरिंग आटमेटिक रिपियर यह आपको दिख रहा है यहां पर अब सिस्टम डाइग्नोस्टिक शुरू हो जाएगा ट्रबल शूटिंग करेंगे हम सिस्टम की मैं आपको ओप्शन्स दिखा देता हूं क्या क्या ओप्शन्स आपको यहां पर दिखने वाली है तो अब देख सकते हूं जैसे यह ओप्शन्स हमारे पास आगी आटमेटिक रिपियर की तो इसमें से आपको अडवांस आप्शन जो है उसको स्लेक्ट करना है चलिए अडवांस आप्शन पर जाने के बाद देखिए आपको इस तरह की आप्शन्स हुए है वह दिखाई देंगी आपको पिक करना है प्रबल्शूट पिर यहां पर अडवांस आप्शन्स इसको ख्लिक कर लेंगे अब यह आपको पास्वर्ट के लिए कह रहे हैं यहां पर कांटिनू प्रेस किया तो आपके समने इस तरह से एक स्क्रीन आजाएगी यह कुछ आप्शन्स आपके समने आजाएगे अगि है इसको आपको कैंसल कर देना है यहां तुके नेक्स पे क्लिक करना है कि हैं यहां से अडवांस आप्शन्स कर लेंगे कि कि सब्सक्राइब देख रहे हैं इंस्टालर ड्राइबर कि पिलिक कर लेंगे हरां तो यहां पर 74 के प्रेस्स कर लेंगे हम कि इससे कुछ आपक में समय आ जायेंगे तो आपको डीडराइफ के ओपर जाना है यहां से कुछ क्लिक करके हम डीडराइफ के ओपर चले क्लिदाइन के बाद Dy drive पे जाने के बाद I K extraordinarily करना हैी वे the Friends Merci वालद करने है अब रिखा घ्र धानल जो है वह हमें यहां मिल रहा है उसको उपन कर लेते हैं आप सिस्टम 32 फोल्डर जो हुआ करके उसको उपन करेंगे कि सिस्टम 32 को डून रहा है फोल्डर को देखिए जैसे यह मिल गया अब हमें दो फाइल को डूनना है यहाँ पर एक तो कमांड प्रम्ट को डून देंगे और एक दूसा जो आप्शन रहे कि मारी वोट है कि यूटिल मैं फर्स्ट हम यूटिल मैं को ओपन कर लेंगे ठीक है यूटिल मैं को ओपन क्या करना उस फाइल को लुकेट करके उसका उसको रिनेम कर लेना है यूटिल मैं वन हम करके रखते तें जैसे यह मिल गया हम है यूठ् sun कर लेते हैं और कमांटम्ट को हम चेंज कर देंगे इूट्छ से क्या होगा कि जब हम system को restart करेंगे तो फिर हमारे पास easy to assessment हमें कमांट प्रोम्ट ओपन हो जाए कि मैं अब इसको हम यूट्छिल man कर लाते हैं तो थीक है ये भी ओगया अब हम इसको cancel करके back कर लेते हैं और गार कर लेते हैं cancel करेंगे तो प्रेक होता जाएगा अब हमें यहां कि इसको continue प्रेस कर देना है और window को load होने देना है अब देखिए wait कर लेते हैं अब easy to access जो है वह आपको पता power button के पास में ही यहां पर आपको दिखेगा इसको click कर लेते हैं तो हमारा command prompt open हो जाएगा है देखिए जैसे यह open हो गया तो अब आपको command जो है वो यहां पर type करनी है यह आपके command prompt पर command जो type करनी है वो आपको लिखना है net user तो चलिए net user हम इस पर type कर लेते हैं जिसमें एक चीज़ का दियान रखना है कि net user जब आप type करें तो net और user के 20 में space आपको देनी है फिर आपके user जो है वो open हो जाएंगे अब यह से यहां देख रहे हैं आप user आ रहे हैं तो हमारा जो user जिसका password हम में reset करना या हम भूल चुके हैं वो है यह second वाला option जिसका नाम है जख तो अभी इसको कैसे करना है अपने अपने लिखना है net user जख space डालने के बाद आपको stick डालना पड़ेगा और enter प्रेस कर देना है ठीक है यह आगया टाइप पासवर्ड फार दा यूजर अभी अगर आपको टाइप करना है पासवर्ड कुछ रखना है तो रखिए नहीं तो enter प्रेस करके आप आगे निकल जाएए इसको blank छोड़के ठीक है री टाइप पासवर्ड बोलेगा ठीक है आपको फिर से यहां पर enter प्रेस करके निकल जाना है ठीक है आपको पासवर्ड मैसेज आ जाएगा command completed successfully और फिर उसके बाद आप इसको यहां तो उपर से cross करके निकल जाएए तो यहां इधर exit लिखके यहां से बाहर हो है आप इस पर क्लिक करेंगे तो आपका desktop जो है वो ओपन हो जाएगा देखिए ठीक है तो पासवर्ड आपका जो है वो बाइपास हो गया तो यह एक टेकनिक है जिसे आप क्या कर सकते हो आप अपने system में without losing any data of your system आप अपने password को बाइपास कर सकते हो without using cd or pen drive or any other external media आपको कुछ करने की जूरूरत नहीं है ठीक है तो आप अपने system को login कर सकते हो इस तरह से ओप करता हूं गाइज आपको य वीडियो अच्छी लगी होगी और अगर इच्छी लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना बेल आइकन को प्रेस करना ताकि लेटेस वीडियो की notification कुछ मे और र कर लेसे जीक है जा रोसो काई जाय है है